नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूँ सांत्वना आपके साथ। इस वक्त की खबर जिला प्रशासन से निकलकर सामने आ रही है, जहाँ पर patna के डीएम और एसएसपी patna के Coaching संचालकों के साथ Meeting कर रहे हैं। ऐसे में आपको बता दें कि बीते तीन दिनों से bihar में हालत बेकाबू होते जा रहे हैं। bihar में कई छात्र रेलवे ट्रैकों पर, साथ ही साथ रेलवे स्टेशनों पर प्रदर्शन कर रहे हैं और अब ये प्रदर्शन बवाल का रूप ले चुका है। ऐसे में जहाँ छात्र rrb ntpc के रिजल्ट को लेकर प्रदर्शन करने उतरे थे, उनका यह प्रदर्शन नारेबाजी से शुरू होकर अब पत्थरबाजी पर आ पहुँचा है। ऐसे में छात्रों ने कई रेलवे ट्रैक्स को उखाड़ फेंका है, साथ ही साथ गया जंक्शन पर ट्रेनों में आग भी लगा दी गई। patna के कई क्षेत्रों में छात्रों के द्वारा जमकर बवाल काटा गया और patna पुलिस और छात्रों के बीच भी जबरदस्त भिड़ंत देखने को मिली। इसके बाद छात्र आंदोलनकारियों के बयान पे patna के कई Coaching संचालकों पर एफआईआर दर्ज किया गया है, जिसमें patna के khan sir भी शामिल है। patna के khan sir इस पूरे मामले पर सबसे ज्यादा घिरते हुए नजर आ रहे हैं। वो पिछले तीन दिनों से चर्चा का विषय बन चुके हैं। ऐसे में patna के Coaching संचालक अब दहशत में आ गए हैं। जब से उनके ऊपर पत्रकार नगर थाना में एफआईआर दर्ज हुई है, तब से patna के Coaching संचालक बेहद डरे सहमे हुए नजर आ रहे हैं। और अब patna के डीएम चंद्रशेखर और patna के एसएसपी मानवजीत सिंह ढिल्लो patna के सभी Coaching संचालकों के साथ Meeting कर रहे हैं। ये Meeting बीते दिनों हुए उपद्रव को लेकर हुई है। साथ ही साथ जो बयान दर्ज किया गया है, जिस बयान पे Coaching संचालकों के ऊपर एफआईआर दर्ज हुआ है, उस बाबत ये Meeting जारी है। और इस Meeting से क्या कुछ दिशा निर्देश निकलकर सामने आएँगे, patna के डीएम और एसएसपी क्या कुछ आदेश जारी करेंगे, वो देखने वाली बात होगी। लेकिन ऐसे में patna के Coaching संचालकों ने डीएम और एसएसपी से मुलाकात की, जिसके बाद ये अहम Meeting बुलाई गई है।
लगातार जो है
आपको बता दें कि khan sir के ऊपर एफआईआर दर्ज हो चुका है और khan sir के अलावा SK Jha sir, Naveen sir, Amarnath sir, Gagan Pratap sir, Gopal Verma sir और बाजार समिति के कई Coaching संचालकों के खिलाफ भी केस दर्ज किया गया है। इन सभी के विरुद्ध आईपीसी की धारा एक सौ सैंतालीस, एक सौ अड़तालीस, एक सौ उनचास, एक सौ इक्यावन, एक सौ बावन, एक सौ छियासी, एक सौ सतासी, एक सौ अट्ठासी, तीन सौ तीस, तीन सौ बत्तीस, तीन सौ तिरपन, पाँच सौ चार, पाँच सौ छह और एक सौ बीस बी के तहत केस दर्ज हुआ है। बता दें कि पत्रकार नगर थाने में सोमवार और मंगलवार को हुई हिंसा के बाद हिरासत में लिए गए आंदोलनकारी छात्रों के बयान के आधार पर इस मामले में केस दर्ज किया गया है। हिरासत में लिए गए आंदोलनकारी उम्मीदवारों ने कहा है कि सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल होने के बाद उन्हें हिंसा और दंगा करने की शह मिली थी, जिसमें khan sir को कथित तौर पर rrb ntpc परीक्षा रद्द नहीं होने पर छात्रों को सड़क पर आंदोलन करने के लिए उकसाते हुए देखा गया था। इस पक्ष में khan sir ने इस मामले पर अपनी पूरी सफाई भी दी है। उन्होंने कहा है कि आरआरबी ने जो भी अभी फैसला लिया है, अगर वो 18 तारीख को ले लिया जाता तो ये नौबत नहीं आती, लेकिन एक अच्छा कदम यह उठाया गया है कि 16 फरवरी तक स्टूडेंट से सुझाव मांगा गया है। गौरतलब है कि khan sir एक पॉपुलर Coaching टीचर है जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म यूट्यूब पर खान जीएस रिसर्च सेंटर चलाते हैं और अपनी अनूठी शिक्षण शैली के लिए भी जाने जाते हैं। अलग-अलग प्लेटफॉर्म्स पर उनके लाखों फॉलोअर्स भी हैं। ऐसे में जब से ये खबर निकल कर आई है कि khan sir पर एफआईआर दर्ज हो चुका है, साथ ही साथ कई Coaching संचालकों पर भी एफआईआर दर्ज किया गया है, तब से patna के छात्र एक बार फिर से उग्र होते हुए नजर आ रहे हैं। उनके तरफ से लगातार बयानबाजी जारी है और ऐसे में patna के छात्रों का यह भी कहना है कि अगर khan sir को जेल हुई तो patna के सभी जेलों को, साथ ही साथ bihar के सभी जेलों को खाली करा दिया जाए और सभी छात्र जेल भरो आंदोलन में हिस्सा लेंगे, लेकिन khan sir का पीछा नहीं छोड़ेंगे। patna के साथ ही साथ bihar के सभी छात्र khan sir के सपोर्ट में उतरते हुए नजर आ रहे हैं। जहां एक तरफ यह प्रदर्शन बवाल का रूप ले चुका था, जिसके बाद रेल मंत्री ने छात्र संवाद भी किया था। प्रेस कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए रेल मंत्री ने छात्रों से अपील भी की थी। तो उसके बाद khan sir और साथ ही साथ कई Coaching संचालकों की खबर निकल कर आई कि उन पर एफआईआर दर्ज हो चुका है और उसके बाद एक बार फिर से छात्र उग्र होते हुए नजर आ रहे हैं। और ऐसे में आज patna के डीएम के साथ साथ एसएसपी मानवजीत ढिल्लों की Meeting patna के कई Coaching संचालकों के साथ हुई है और इस Meeting के बाद क्या कुछ दिशा निर्देश और आदेश जारी किए जाएंगे, क्या कुछ कदम उठाया जाएगा Coaching संचालकों की को लेकर, यह तो देखने वाली बात होगी। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। अन्य कई अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहे news4nation में। नमस्कार।